नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exam Guru tips and tricks में। तो रीजनिंग के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चंस आपके लिए लेके आ गया हूँ। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छे और छटे हुए क्वेश्चन है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेशन। पहला क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन पर, स्पीड में करिएगा और ऑप्शन कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन करिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है, अजय कहता है वह महिला मेरी मां की एकमात्र ननद के पुत्र की दादी है। यदि अजय के पिता का सिर्फ एक भाई है और अजय की मां का कोई भाई नहीं है तो वह महिला अजय से किस प्रकार संबंधित है? ठीक है, बनाया जाए इसको। अजय कहता है वह महिला मेरी माँ, मेरी माँ मतलब अजय की माँ, अजय की माँ, वह महिला मेरी माँ की एकमात्र ननद, मतलब ननद मतलब इसके जो हस्बैंड होंगे अजय की माँ के हस्बैंड की बहन, मतलब कौन? अजय की बुआ, है ना, के एकमात्र ननद के पुत्र की दादी है। दादी है मतलब इसके पापा की कौन? माँ है। कौन? वो महिला। वो कौन है? महिला। ठीक है, आगे देखा जाए, यदि अजय के पिता का सिर्फ एक भाई है, यदि अजय के पिता का सिर्फ एक भाई है और अजय की मां का कोई भाई नहीं है, एक भाई है, ठीक है, एक भाई है। अब लेकिन ननद जो है तो ये तो बहन हो गई ना, इसका मतलब भाई एक है, यहां पर मे बी एक और भाई हो सकता है, है ना, दो तीन भाई नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं। और अजय की मां का कोई भाई नहीं है तो वह महिला अजय से किस प्रकार संबंध है? बताइए। अजय के पापा की मां अजय की कौन हुई? दादी हुई ना, तो ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो गया, दादी is our right answer. Next question, कथन कह रहा है कुछ पेन बिल्लियां हैं, सभी बिल्लियां बस है। कुछ पेन जो है दोस्तों, कुछ पेन बिल्लियां हैं और सभी बिल्लियां जो है वो क्या है? बस है। ठीक है, देखा जाए निष्कर्ष, सभी बसें बिल्लियां हैं। सभी जो बस है वो बिल्ली नहीं है, लेकिन सभी जो बिल्ली है वो बस है, तो ये हो गया कट। कुछ बसें बिल्लियां हैं, कुछ बसें बिल्लियां हैं, बिल्कुल ये वाला सेक्शन, तो ये बिल्कुल सही हो गया।
आगे देखते हैं, कोई भी बस पेन नहीं है। भाई ये वाला सेक्शन तो जो है बस का वो पेन है, नहीं बोल दिया, कट हो गया। सभी बसें पेन हैं, सभी बस पेन नहीं है, सिर्फ ये वाला सेक्शन जो है बस का वो पेन है, तो सभी के कारण ये हो गया गलत। तो केवल जो है दूसरा निष्कर्ष ही अनुसरण करेगा, इसलिए केवल दूसरा अनुसरण करता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन कह रहा है, एक विज्ञान कहता है 6 महीनों में अपने पैसे तिगुना। एक विज्ञान नहीं होगा, ये विज्ञापन होगा, विज्ञापन होगा। एक विज्ञापन कहता है 6 महीनों में अपने पैसे तिगुना करे। ठीक है, चलिए आपने ऐसे विज्ञापन देखे भी होंगे, है ना। निष्कर्ष जो इस कथन से 100% निकल के आ रहा है, पहला बोल रहा है आश्वासन वास्तविक नहीं है, ये निष्कर्ष तो नहीं निकाला जा सकता है, इसलिए कट। लोग अपने धन को बढ़ते हुए देखना चाहते हैं, जी बिल्कुल, इसीलिए ये विज्ञापन दिया गया है कि 6 महीने में अपने पैसे तिगुना करें। इसका मतलब जो है केवल निष्कर्ष दूसरा अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। ऋतु एक व्यक्ति के चित्र की ओर संकेत करते हुए कहती है, वह मेरे पुत्र की पत्नी के एकमात्र अविवाहित भाई के एकमात्र भतीजे का दादा है, भतीजे के दादा है। वह व्यक्ति ऋतु से किस प्रकार संबंधित है? आइए, ऋतु एक व्यक्ति के चित्र की ओर संकेत करते हुए कहती है, कौन कह रही है? ऋतु कह रही है। एक व्यक्ति है, क्या कह रही है? वह मेरे पुत्र, मतलब ऋतु का पुत्र, वह मेरे पुत्र की पत्नी का एकमात्र भाई, का एकमात्र भाई के एकमात्र भतीजा कौन होगा? ये हो जाएगा एकमात्र भतीजे का दादा है। दादा मतलब इसके पिता के पिता, मतलब दादा है। तो मतलब ऋतु का ये कौन हो गया? पति हो गया ना। तो वह व्यक्ति ऋतु से किस प्रकार संबंधित है? पति है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो गया। अंडरस्टूड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। 50 व्यक्तियों के एक समूह में से 18 ट्रेन से काम पर जाते हैं, 26 बस से काम पर जाते हैं, 8 व्यक्ति ना तो ट्रेन और ना ही बस से जाते हैं। कितने व्यक्ति दोस्तों? 8।
चलिए इसको बना लिया जाए। देखो 8 व्यक्ति ना तो ट्रेन और ना ही बस से जाते हैं, इसका मतलब बस और ट्रेन से जाने वाले व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी, 50 माइनस 8, मतलब 42 ऐसे लोग हैं जो ट्रेन से जाते हैं, जो बस से जाते हैं या दोनों से जाते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब देखिए, अब यहां <clears throat> 18 ट्रेन से काम पे जाते हैं, 26 बस से काम पे जाते हैं। इन दोनों को जरा जोड़िए तो 18 और 26 कितना हो गया, 6 6 12 13 14, मतलब 44 हो गए। देखो, लेकिन 42 वो लोग थे जो <clears throat> train या बस से जाते हैं। देखो एक्सिस कितना आया, 2 एक्सिस आया। और ये दो लोग कौन है दोस्तों, ये दो लोग वो लोग हैं जो ट्रेन और बस दोनों से सफर करते हैं। अंडरस्टूड। तो वेन डायग्राम मैं बना लूं तो दोनों से सफर करने वाले, अगर मैं इसको दे देता हूं ट्रेन, इसको दे देता हूं मैं बस, दोनों से सफर करने वाले होंगे 2। 18 ट्रेन से सफर करते हैं, 2 हो चुके, तो सिर्फ ट्रेन वाले हो गए 16, सिर्फ बस वाले कितने हो गए, 26 से 2 घटा दो तो हो गया 24। ये मेरा बन गया वेन डायग्राम। अब क्वेश्चन सॉल्व किया जाए। केवल ट्रेन से जाने वाले, केवल ट्रेन से जाने वाले कितने हैं दोस्तों, 16 की संख्या कुल व्यक्तियों की संख्या के कितने प्रतिशत है, 16। कुल व्यक्ति कितने हैं, 50, मतलब कितना हो गया, 32% केवल ट्रेन से सफर करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कितने व्यक्ति काम पर जाने के लिए या तो ट्रेन या बस का प्रयोग करते हैं। तो 8 व्यक्ति तो ना ही ट्रेन ना ही बस का यूज कर रहे थे, मतलब मैंने निकाल लिया था कि 42 लोग जो होंगे वो या तो ट्रेन या तो बस से सफर करेंगे। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, कितने व्यक्ति काम पर जाने के लिए ट्रेन और बस दोनों का प्रयोग करते हैं। दोनों कितने लोग हैं दोस्तों, दो। दो ऐसे लोग हैं जो दोनों परिवहन का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, निम्नलिखित समीकरण को सही करने के लिए किन दो चिन्हों को परस्पर बदलना होगा। ये आपका दिया गया समीकरण, देखिए पहला क्या है, डिवाइड और माइनस, चलिए बदल दिया जाए। तो यहां माइनस की जगह पर डिवाइड करूंगा और डिवाइड के जगह पर माइनस करूंगा। ठीक है, is equal to 0, let us is equal to 10, let us see. यहां देखो सबसे पहले बॉडमास का यूज करते हुए 36 डिवाइडेड बाय 9 मतलब 4, 4 इंटू 5 20, और यहाँ 31 प्लस में और माइनस में 41, मतलब क्या हो गया माइनस 10। जी हाँ दोस्तों, 10 बराबर 10 हो गया। इसका मतलब मेरा ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। कथन कह रहा है उत्कृष्ट उम्मीदवारों के मामले में एमबीए एचआर में कोई पूर्व अनुभव होने की शर्त को माफ कर दिया जाता है। अगर उत्कृष्ट उम्मीदवार है, ठीक है, तो एमबीए में कोई पूर्व अनुभव होने की शर्त जो रखी गई थी उसको माफ किया जा सकता है, ठीक है। चलो निष्कर्ष जो बिल्कुल 100% कथन से निकल के आएगा। चलो एमबीए में प्रवेश के इच्छुक कुछ छात्रों को एचआर में पूर्व अनुभव होना चाहिए, ये तो भाई नहीं बोला गया था, यह उत्कृष्ट उम्मीदवारों की बात की गई थी, ठीक है। चलो एमबीए में प्रवेश के इच्छुक कुछ छात्रों को एचआर में पूर्व अनुभव नहीं है। भाई अनुभव की तो बात करने की मतलब उत्कृष्ट उम्मीदवारों से रिलेट करके मैंने बात किया था अनुभव का, है ना, जो माफ किया जा सकता है या फिर नहीं, है ना। तो यहाँ उत्कृष्ट उम्मीदवार निष्कर्ष में कहीं तो कहा नहीं गया है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी ना तो निष्कर्ष एक ना ही निष्कर्ष दो अनुसरण कर। एक सेकेंड, एमबीए में प्रवेश के इच्छुक कुछ छात्रों को एचआर में उत्कृष्ट उम्मीदवार के मामले में एमबीए में कोई पूर्व अनुभव होने की शर्त को माफ किया जा सकता है, ठीक है, ठीक है। एमबीए में प्रवेश के इच्छुक कुछ छात्रों को एचआर में पूर्व अनुभव होगा या पूर्व अनुभव नहीं होगा। दोस्तों ये दोनों सही होंगे, है ना, या तो ये होगा या तो ये होगा, है ना। इसमें ईदर और वाला नहीं है ना। अगर इसमें ईदर और वाला नहीं है ऑप्शन, तो आपको ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना होगा, आपको ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना होगा, ठीक है। देखो क्योंकि सारे लोग उत्कृष्ट उम्मीदवार तो होंगे नहीं, अगर उत्कृष्ट उम्मीदवार हुए तो पूर्ण अनुभव का जिन्होंने क्राइटेरिया बना के रखा हुआ है ये क्या, इसको माफ कर दिया जाएगा। और अगर उत्कृष्ट उम्मीदवार नहीं हुए तो भाई पूर्व अनुभव अनिवार्य होगा। इसका मतलब इच्छुक कुछ छात्रों को एचआर में पूर्व अनुभव होगा और किसी को पूर्व अनुभव नहीं होगा। मैंने पहले गलत बता दिया था, ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, दोनों अनुसरण करेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए।
कथन कह रहा है सभी नदियां बादल हैं और कुछ जानवर नदियां हैं। बनाया जाए, सभी नदियां, सभी जो नदियां हैं वो क्या है, वो बादल हैं, ठीक है, और कुछ जानवर नदियां हैं। और दोस्तों कुछ जो जानवर है वो क्या है, नदियां हैं। बन गया मेरा वेन डायग्राम। आइए निष्कर्ष, कुछ नदियां जानवर हैं, कुछ नदियां जानवर है, ये वाला जो नदियां का सेक्शन है वो जानवर है, इसका मतलब जो है पहला वाला सही, ठीक है। आगे देखा जाए, कुछ बादल नदियां हैं, कुछ बादल जो हैं वो नदियां, बिल्कुल ये वाला सेक्शन बिल्कुल सही। सभी बादल नदियां हैं, सभी बादल नदियां तो नहीं है, ये वाला सेक्शन तो नदियां नहीं है, इसका मतलब ये हो गया कट। सभी जानवर बादल हैं, सभी जो जानवर वो बादल नहीं है, कुछ अगर जानवर बादल बोलता तो सही हो जाता, मतलब ये भी कट। इसका मतलब 1 और 2 जो है अनुसरण करेगा, तो ऑप्शन नंबर ए निष्कर्ष 1 और 2 अनुसरण करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। कथन कह रहा है, क्या बोल रहा है, एक T20 match में एक टीम ने कुल 210 रन बनाए। T20 match से याद आया, आज IPL शुरू हो रहा है ना, चलिए बहुत बढ़िया। तो एक T20 match में एक टीम से कुल 210 रन बनाए, ठीक है, जिसमें से 147 रन स्पिनर द्वारा बनाए गए हैं, ठीक है, ओके। तो 210 से 147 रन जो है रन स्पिनर ने बनाए हैं, ठीक है। निष्कर्ष, टीम में 70% स्पिनर है। भाई यहां उनके रन बनाने का वो बताया गया है, तो मैं निष्कर्ष नहीं निकाल सकता कि 70% जो स्पिनर है, ठीक है ना, ये तो हो गया भाई कट। क्या पता एक ही स्पिनर था जिसने 147 रन मार दिए, है ना। सलामी बल्लेबाज स्पिनर थे, ये भी नहीं बोल सकता। इसका मतलब ना तो एक ना ही दो अनुसरण करेगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। आइए, 30 व्यक्तियों के एक क्लब में प्रत्येक व्यक्ति कम से कम एक समूह शतरंज, नाटक और कला से संबंधित है। कितने वेन डायग्राम बनेंगे, मतलब कितने सर्कल्स बनेंगे, 1 2 3, है ना। शतरंज, नाटक और कला, और प्रत्येक व्यक्ति कम से कम एक के साथ जो है अटैच्ड है, ठीक है, संबंधित है। चलो, 6 व्यक्ति केवल कला समूह से संबंधित है, 6 व्यक्ति केवल कला समूह से संबंधित है, 5 व्यक्ति तीनों समूह से संबंधित है। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन मुझे मिल गई, 5 व्यक्ति तीनों समूह से संबंधित है, 2 व्यक्ति शतरंज और कला समूह में शामिल हुए, लेकिन नाटक समूह में शामिल नहीं है। तो 2 व्यक्ति जो होंगे शतरंज और कला वाले ओनली होंगे, जो नाटक में नहीं होंगे। 15 व्यक्ति कला समूह से संबंधित है, तो टोटल कला समूह से संबंधित रखने वाले कितने व्यक्ति हैं दोस्तों? 15। आगे देखते हैं, 2 व्यक्ति केवल शतरंज समूह से जो है शामिल है, केवल शतरंज से कितने व्यक्ति हैं? 2 व्यक्ति है। 3 व्यक्ति केवल नाटक समूह से शामिल है, केवल नाटक समूह से शामिल कितने व्यक्ति हैं? 3 व्यक्ति हैं। चलिए इसको सबसे पहले बनाया जाए, कितने बनेंगे सर्कल्स? 3 बनेंगे। एक होगा नाटक का, एक होगा शतरंज का और एक होगा कला का। आइए इसको अगर मैं दे दूं शतरंज, ठीक है, इसको मैं दे दूं नाटक और मैं इसको दे दूं कला, ठीक है। तो देखा जाए सबसे इंपॉर्टेंट लाइन को मैंने बोला था 5 व्यक्ति तीनों समूह से संबंधित, तो सबसे पहले तीनों समूह वाले को जो है इंटरसेक्ट कर रहे हैं उसको सबसे पहले लिख लो 5, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन। अब देखो 6 केवल कला समूह से संबंधित है, केवल, तो 6 को यहां बिठा दो। ये मेरा हो गया, ये मेरा हो गया। 2 व्यक्ति शतरंज और कला समूह से शामिल है हुए लेकिन नाटक से नहीं है, तो शतरंज और कला, शतरंज और कला कितने व्यक्ति? 2 व्यक्ति। कितने व्यक्ति? 2 व्यक्ति। कितने व्यक्ति? 2 व्यक्ति। आगे बढ़ा जाए, यहां पर भी मेरा कंप्लीट हो गया। चलो 15 व्यक्ति कला समूह से संबंधित है, 15 व्यक्ति कला से होते हैं, तो देखो 6 हो चुका है, 2 8, 8 और कितना हो गया, 8 और 15, 8 और 5 कितना हो गया, 13, 13 हो गए हैं। टोटल कितने होने थे कला से संबंधित? 15, मतलब 2 बचे हैं। तो 2 व्यक्ति वो होंगे जो कला और नाटक से संबंधित होंगे लेकिन शतरंज से नहीं होंगे। यहां तक क्लियर है, चलो ये भी क्लियर। आगे देखा जाए, 2 व्यक्ति केवल शतरंज समूह से जो है शामिल हुए, समूह में शामिल हुए, सिर्फ केवल 2 व्यक्ति है शतरंज वाले, ये भी क्लियर। आगे देखा जाए, 3 व्यक्ति केवल नाटक समूह में शामिल हुए, 3 व्यक्ति केवल नाटक में शामिल मैंने कर दिया। अब देखो यहां एक वेरी इंपॉर्टेंट लाइन कही गई थी कि प्रत्येक व्यक्ति कम से कम एक समूह में है, एक समूह में होगा। 30 व्यक्ति थे, इनके जो नंबर्स आए हैं, जो इस वेन डायग्राम में नंबर देख रहे हैं, इनके टोटल सम 30 होने चाहिए थे। यहां पर एक जगह खाली छूट गई है, कौन सी जगह? शतरंज और नाटक जो है दोनों में संबंधित है लेकिन कला में नहीं है, ये छूट गया है। तो इन सबको सम कर लूं और देखो 30 से कितना कम है, जितना कम होगा वो शतरंज और नाटक का यहां पर हो जाएगा। अंडरस्टूड। तो यहां देखा जाए 2 2 4, 4 और 9, 9 2 9 2 11, 11 और 17 17 20, मतलब 10 ऐसे लोग होंगे। 20 हो गया था, 10 और जोड़ दो तो 30 हो गया। 10 ऐसे लोग होंगे जो शतरंज और नाटक से संबंधित होंगे लेकिन कला से नहीं होंगे। मेरा पूरा बन गया वेन डायग्राम। अब क्वेश्चन सॉल्व किया जाए। कितने व्यक्ति केवल एक समूह से संबंधित है? कितने हैं वो? केवल शतरंज से 2 है, केवल नाटक से 3 है, केवल कला से 6 है। तो 2 5 5 6 11, ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो गया। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, कितने व्यक्ति शतरंज और नाटक समूह में शामिल हुए लेकिन कला समूह में शामिल नहीं हुए? शतरंज और नाटक लेकिन कला में नहीं, शतरंज और नाटक लेकिन कला में नहीं, तो वो कितने हैं दोस्तों? 10 है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? Option number B. Next question क्या बोल रहा है, कितने व्यक्ति शतरंज समूह से संबंधित है? कितने व्यक्ति शतरंज से 2 + 10 + 15 + 2, तो ये हो गया 4 9 19, 19 लोग शतरंज से संबंध रखते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कथन कह रहा है अधिकांश लोग अपने बच्चों का नामांकन निजी स्कूलों में करा रहे हैं क्योंकि वहां शिक्षा के मानक सार्वजनिक स्कूलों के तुलना में ज्यादा बेहतर है। ठीक है, ओके। निष्कर्ष, सार्वजनिक स्कूलों को शिक्षा के अपने स्तर में सुधार हेतु गंभीर प्रयास करना चाहिए। बिल्कुल सही, सभी सार्वजनिक स्कूलों को तुरंत बंद कर देना चाहिए, नेगेटिव हमको नहीं सोचना है। इसका मतलब जो है ऑप्शन नंबर ए निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, सभी सितारे ग्रह है और सभी ग्रह चांद है। सभी जो सितारे हैं, सभी जो सितारे हैं वो क्या है? सभी सितारे ग्रह है। और सभी जो ग्रह है वो क्या है दोस्तों? वो है चांद। अब जरा आइए निष्कर्ष देखा जाए। निष्कर्ष पहला क्या बोल रहा है कि सभी चांद ग्रह है। सभी चांद तो ग्रह नहीं है, सभी ग्रह चांद जरूर थे, ये तो हो गया कट। दूसरा कह रहा है कुछ ग्रह सितारे हैं, कुछ ग्रह जो है वो सितारे, बिल्कुल सही, ये वाला सेक्शन जो ग्रह का है वो सितारे हैं। कुछ चांद सितारे हैं, कुछ चांद सितारे हैं, बिल्कुल ये वाला सेक्शन जो चांद का था वो सितारे हैं। सभी ग्रह सितारे हैं, सभी ग्रह नहीं है, सभी सितारे ग्रह थे, है ना। इसका मतलब ये हो गया कट, मतलब 2 और 3 अनुसरण करेगा तो निष्कर्ष 2 और 3 अनुसरण करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, इसको बोलते हैं inverse type question blood relation में। आइए, भर भर के पूछा एनटीपीसी में, ग्रुप डी में पूछेगा, प्रीवियस ईयर ग्रुप डी का ही क्वेश्चन है ये। यदि ए परसेंटेज बी का अर्थ है बी की पुत्री ए है, ए माइनस बी का अर्थ है, देखो इसका इससे रिलेशन बोल रहे हैं ना, बी का भाई ए है और ए क्रॉस बी का अर्थ है बी का पिता ए है, तो निम्नलिखित में से कौन से विकल्प में एन का पोता एम है? ठीक है, एन का जो पोता है वो एम है। चलिए ऑप्शन नंबर सी को देखिए, ऑप्शन नंबर सी उठाया जाए। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी अगर उठाते हैं तो जो है इसको बनाया जाए तो m minus सी, माइनस वाला कौन सा ये है। ठीक है, तो इसमें क्या बोल रहा है, a minus B अगर हुआ तो b का भाई a होगा, तो c का भाई कौन होगा, m होगा। तो c का जो भाई है वो कौन है दोस्तों, वो m है। आगे देखा जाए फिर बोल रहा है c percentage f, तो परसेंटेज वाला सेक्शन ये है, तो इसका मतलब a percentage b मतलब था क्या, b की पुत्री a है, इसका मतलब f की पुत्री c होगी, तो f की पुत्री कौन होगी, c होगी। चलो f की पुत्री c हो गई। आगे देखा जाए उसके बाद बोल रहा है f percentage n, तो n की पुत्री कौन होगी, f होगी, तो f की पुत्री होगी किसकी, n की। देखो n का पोता, n का पोता m मिल गया हमको, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो गया। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन देखा जाए। निम्नलिखित जानकारियों को पढ़ें और इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दें। क्या कह रहा है, एक कक्षा में एमी, बेला, सेरा, दिया, एमा और फीला 6 विद्यार्थी है। एमा और दिया एमी से छोटी है लेकिन फीला से भारी है। ओके, छोटी भारी दो चीजें बता दी गई है, हाइट एंड वेट, है ना। सेरा एमा से भारी है और दिया से लंबी है। बेला सेरा से छोटी है लेकिन एमी से लंबी है। एमी सेरा से भारी है। फीला बेला से छोटी है लेकिन एमी से लंबी है। ओके, तो मुझे यहां पर दो पैरामीटर्स बताए गए हैं, एक वेट और एक दूसरा हाइट। तो height and weight, height and weight, ठीक है, ऊंचाई और क्या भारीपन है ना। चलो तो देखा जाए क्या बोल रहा है, 6 लोग हैं, ठीक है, 6 विद्यार्थी। यहां से हमारी कहानी शुरू हो रही है। एमा और दिया एमी से छोटी है, तो अगर मैंने एमी को यहां रखा हाइट में, तो एमा और दिया एमी से छोटी है, तो एमा और दिया जो है एमी से छोटी हो गई हाइट में, ठीक है। और यहां क्या बोल रहा है, छोटी है लेकिन फीला से भारी है। लेकिन फीला से भारी कौन है? एमी से छोटी है लेकिन फीला से भारी। इसका मतलब क्या दोस्तों, इसका मतलब जो है जो एमी और दिया है वो फीला से क्या, वो एमी और दिया जो है, एमी और दिया जो है वो फेली से भारी है। इसका मतलब एमा और दिया जो है, दिया जो है वो दिया किससे भारी है? फीला से। किससे भारी है? फीला से। अंडरस्टूड? किससे भारी है? फीला से। अब देखा जाए यहां तक कंप्लीट। सेरा एमा से भारी है, सेरा एमा से भारी है, एमा ये रहा, ठीक है, सेरा एमा से भारी है और दिया से लंबी है। तो सेरा जो है वो एमा से भारी है, इसलिए मैंने ऊपर लिख दिया भारी है, और दिया से लंबी है, और मतलब किसको जाके, दूर वाले को जाके पकड़ लो, तो सेरा जो है वो दिया से लंबी है। दिया से लंबी कौन होगी दोस्तों? कौन होगी? सेरा होगी। दिया से लंबी कौन होगी? सेरा होगी। अब जरा देखो, अब एक यहां लिख दो, जो है सेरा जो है वो दिया से लंबी है। इसको मैंने अभी लिख दिया क्योंकि मैं यहां बिठाल नहीं पा रहा हूं ना, कहां पे बिठा लूं दिया से, तो यहां पे भी बिठा सकता हूं, यहां पे भी बिठा सकता हूं। आगे हम लोग थोड़ा देखते हैं। बेला सेरा से छोटी है, बेला जो है वो सेरा से छोटी है, तो अगर मैं सेरा को यहां बिठा लूं, ठीक है, तो जो बेला है वो सेरा से छोटी लेकिन एमी से लंबी है। इसका मतलब मुझे पता चल गया जो बेला है वो सेरा से छोटी होगी लेकिन जो है एमी से लंबी होगी, तो बेला यहां पर आ गई। सबसे ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, फिर ऐसे करके आ रहा है, लेकिन एमी से लंबी है। यहां तक क्लियर हो गया। आगे देखते हैं, एमी सेरा से भारी है, एमी जो है वो सेरा से भारी है। सेरा से भारी कौन है? एमी। तो सबसे ऊपर कौन आ गया भाई? एमी आ गया। 1 2 3 4 5, अच्छा एक जन और बचा हुआ है, भारी है।
फीला जो है बेला से छोटी है, फीला जो है बेला से छोटी है लेकिन एमी से लंबी है। तो यहां बीच में एमी से लंबी और फीला से छोटी और बेला से छोटी कौन है दोस्तों? फीला। कौन? फीला। ठीक है, तो सबसे हाइट में लंबी हुई सेरा, उसके बाद हुई बेला, उसके बाद हुई फीला, उसके बाद हुई एमी, उसके बाद एम्मा और दिया। मुझे अभी नहीं पता है और यहां पर बोला भी नहीं गया कि एम्मा और दिया के बीच में कौन है। तो हाइट के हिसाब से एक बार बढ़िया तरीके से लिखा जाए, सबसे ऊंची सेरा, उसके बाद बेला, उसके बाद फीला, उसके बाद एमी, उसके बाद एम्मा और ऑब्लिक दिया, है ना। चलो ये अकॉर्डिंग टू the height मेरा आ गया। क्वेश्चन देखा जाए, निम्न में से मित्रों का कौन सा समूह फीला से छोटा? फीला से छोटा कौन कौन? एमी, एमा, दिया, एमी, एमा, दिया। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इनमें से सबसे छोटी कौन है? तो हाइट में सबसे छोटी कौन है? देखो एमा और दिया, मुझे एमा और दिया से कंफ्यूजन है, इन दोनों में से कोई एक छोटा होगा, एमा और दिया। लेकिन ऑप्शन में जो है दिया दिया गया, एम्मा नहीं दिया गया जानबूझकर, है ना, इसलिए ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है ऊपर से चौथे क्रम पर कौन होगा यदि उनकी लंबाई अवरोही क्रम में रखी जाए। ऊपर से चौथा, अवरोही मतलब बड़े से छोटा आना है, बड़े से छोटा अगर मुझे आना है तो चौथे नंबर पर 1 2 3 4 कौन होगा भाई? एमी हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका एमी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, कथन कह रहा है सभी खिलौने किताबें हैं और सभी किताबें ट्रेन हैं। सभी जो खिलौने हैं दोस्तों, सभी खिलौने वो क्या हैं? वो किताबें हैं। और सभी जो किताबें हैं वो क्या है? वो ट्रेन है। निष्कर्ष देखते हैं, सभी ट्रेनें किताबें, सभी ट्रेनें किताबें तो नहीं है भाई, ये वाला सेक्शन तो किताब का है ही नहीं है, कट। सभी किताबें खिलौने, सभी किताबें जो हैं, सभी किताबें जो हैं वो खिलौने नहीं भाई, ये भी कट। कुछ ट्रेन खिलौने हैं, कुछ जो ट्रेन है वो खिलौने, मतलब ये वाला सेक्शन ट्रेन का खिलौने, ये बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यहाँ नहीं था कट, वैसे ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, फिर से सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। आइए तो बोल रहा है नीचे दिए गए पैसेज को पढ़े और उसके बाद दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। प्रेरणा, कुतुब, राहुल, स्टेलिन, तुहीन, उजाला, वरुण और वाहिदा एक वृत्त के केंद्र की ओर मुंह करके उसके इर्द गिर्द बैठे हैं। वाहिदा प्रेरणा के तुरंत बाएं हैं, लेकिन तुहीन या स्टेलिन का पड़ोसी नहीं है। उजाला कुतुब के तुरंत दाएं हैं, वरुण तुहीन के बगल में बैठा है, राहुल तुहीन और उजाले के बीच में बैठा है। तो सबसे पहले देखो वृत्त के केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं कितने लोग हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8। बना दो एक सर्कल जिसमें बिठा दो 8 लोगों को। ठीक है, बन गए, बैठ गए 8 लोग। अब जरा बनाया जाए, थोड़ा अच्छे से बना दिया जाए, कुछ ज्यादा ही रफ दिख रहा है। 1 मिनट, चलो 8 लोग हो गए केंद्र की ओर मुंह करके, मतलब मेरा राइट इनका राइट, मेरा लेफ्ट इनका लेफ्ट, मेरा दाएं इनका दाएं, मेरा बाएं इनका बाएं। अब देखो <clears throat> अब बनाया जाए, वाहिदा प्रेरणा के तुरंत बाएं है, तो मैं सबसे पहले लिखता हूं वाहिदा जो है वो प्रेरणा के तुरंत बाएं है, मतलब प्रेरणा के तुरंत बाएं कौन है? वाहिदा। ये पहला निकल के आ गया। दूसरा क्या बोल रहा है कि लेकिन मतलब वाहिदा जो होगा वो तुहीन या स्टेलिन का पड़ोसी नहीं है। तो ये जो वाहिदा है, ये जो दोस्तों वाहिदा है वो तुहीन और स्टेलिन का पड़ोसी नहीं है। किस किस का? तुहीन और स्टेलिन का पड़ोसी नहीं है, याद रखिएगा। उजाला कुतुब के तुरंत दाएं हैं। उजाला जो है कुतुब के तुरंत दाएं कौन है दोस्तों? उजाला। ठीक है, कौन है? उजाला। वरुण तुहीन के बगल में बैठा है, वरुण जो है वो तुहीन के बगल में है, ठीक है, और राहुल तुहीन और उजाला के बीच में बैठा है। तो इस हिसाब से अगर मैंने कुतुब को यहां दे दिया कुतुब, तो कुतुब के तुरंत दाएं कौन हो जाएगा? उजाला हो जाएगा। और यहां पर एक बात कही गई है कि वरुण तुहीन के बगल में और राहुल जो है वो तुहीन और उजाला के बीच में, तो उजाला यहां हो जाएगा, तो यहां हो जाएगा राहुल, और राहुल जो है वो तुहीन और उजाला के बीच में, तो तुहीन यहां हो गया। यहां तक क्लियर है? अच्छा, आगे यहां देखो, ठीक है, उसके बाद और क्या देखने को मिल रहा है कि जो है वाहिदा और प्रेरणा, है ना, ओके, हाँ, वरुण तुहीन के बगल में बैठा है, तुहीन यहां आ गया तो यहां कौन आ जाएगा दोस्तों, वरुण आ गया। ठीक है, अब आगे देखा जाए, अब यहां जरा गौर करना, यहां एक चीज बोली गई है, वो क्या है, वाहिदा जो है वो प्रेरणा के तुरंत बाएं है, वाहिदा प्रेरणा के तुरंत बाएं है। अगर मैं प्रेरणा को यहां बिठा लूं तो तुरंत बाएं कौन हो गया, वाहिदा हो गया, है ना। और यहां एक चीज कही गई थी, लेकिन जो वाहिदा है वो तुहीन या स्टेलिन का पड़ोसी नहीं है। तो देखो ना, वाहिदा तुहीन का पड़ोसी तो नहीं हुआ, वरुण का पड़ोसी है। और स्टेलिन को मैं यहां बिठा दूं, स्टेलिन को मैंने यहां बिठा दिया, तो वाहिदा स्टेलिन का भी पड़ोसी नहीं हुआ। बन गया मेरा ये सिटिंग अरेंजमेंट। अब क्वेश्चन देखा जाए, दिए गए किस जोड़े में दूसरा व्यक्ति जो है पहले व्यक्ति के दाएं से दूसरा है। क्या राहुल प्रेरणा के दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति से दूसरा है? क्या प्रेरणा राहुल के दाएं को दूसरा है? क्या जो प्रेरणा है, प्रेरणा जो है वो राहुल के, नहीं भाई दूसरा तो नहीं है, कट। वरुण क्या वाहिद जो है, वरुण और वाहिद का क्या ये रिलेशन हो रहा है? नहीं, ये नहीं हो रहा है। देखो तुहीन और उजाला, तुहीन और उजाला, देखो जो है दूसरा व्यक्ति, तुहीन जो है पहले व्यक्ति का, मतलब उजाला के बाएं को दूसरा, दाएं को दूसरा है, दाएं से दूसरा है। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तुहीन और उजाला, तुहीन उजाला और कुतुब के बीच में है। तुहीन जो है उजाला, तुहीन उजाला और कुतुब, नहीं भाई गलत है। जो है यहाँ कुतुब और उजाला तो पास पास में बैठे, इनके बीच में कोई नहीं बैठा है, पहला कट। दूसरा, उजाला वरुण के बगल में बैठी है, उजाला वरुण के बगल में, उजाला वरुण के, नहीं भाई दोनों के बीच में तो डिफरेंस है, ये भी हो गया कट। वरुण तुहीन के दाएं और वाहिदा के बाएं बैठा है, मतलब वरुण जो है तुहीन और वाहिदा के बीच में, देखो वरुण जो है तुहीन और वाहिदा, बिल्कुल सही, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो गया। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, स्टेलिन किस स्थान पर है? स्टेलिन, स्टेलिन यहां पर है, ठीक है। प्रेरणा आपके लेफ्ट में होगा और स्टेलिन के, और कुतुब स्टेलिन के राइट में होगा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? कुतुब के तुरंत बाएं, किसके बाएं? कुतुब के तुरंत बाएं। देखो कुतुब के तुरंत बाएं जो है, तुरंत लेफ्ट जो स्टेलिन बैठा, बिल्कुल सही, एक नंबर सही हो गया, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? कथन बोल रहा है, पहला कथन बोल रहा है खिलाड़ियों को जायज तरीके से रिकॉर्ड तोड़ने पर एक विशेष पुरस्कार दिया जाता है। XYZ के नाम के खिलाड़ी ने विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया, लेकिन उसे एक निषिद्ध दवा के प्रभाव में पाया गया। भाई दवा के प्रभाव में पाया गया है, इसका मतलब उसे जायज तरीके से उसने उस रिकॉर्ड को नहीं तोड़ा, उसने किसी डोपिंग के सहारे से उस रिकॉर्ड को तोड़ा। इसका मतलब उसे विशेष पुरस्कार तो नहीं दिया जाएगा, क्योंकि जायज तरीके से तोड़ने पर ही विशेष पुरस्कार दिया जाएगा। अब जरा यहां देखो, XYZ नाम के खिलाड़ी पर लगाया गया आरोप गलत है। क्या इस कथन में यह कहा गया आरोप के बारे में? बिल्कुल नहीं, गलत। XYZ नाम के खिलाड़ी का विशेष पुरस्कार नहीं मिलेगा, को विशेष पुरस्कार नहीं मिलेगा, बिल्कुल सही। क्यों नहीं मिलेगा दोस्तों? क्योंकि जायज तरीका नहीं है, उसने डोपिंग करके लिया है। तो इसका मतलब मेरा जो है ऑप्शन नंबर बी निष्कर्ष दूसरा अनुसरण करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, मैं थोड़ा चार्जर लेके आता हूं, जल्दी से क्वेश्चन पढ़िए। तो क्या बोल रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है आपका कि कथन कह रहा है सभी दरवाजे चाबियां हैं, सभी चाबियां बल्ले हैं और कुछ घड़ियां बल्ले हैं। सभी दरवाजे, सभी जो दरवाजे हैं चाबियां हैं, सभी जो चाबियां हैं वो बल्ले हैं, कुछ घड़ियां जो है वो बल्ले हैं, कुछ घड़ियां बल्ले हैं। ठीक है, बन गया मेरा वेन डायग्राम। आइए बनाएं।
कुछ बल्ले दरवाजे हैं, कुछ बल्ले जो हैं वो दरवाजे हैं, बिल्कुल ये वाला सेक्शन जो बल्ले का है वो दरवाजा है, बिल्कुल सही। दूसरा कह रहा है कुछ घड़ियां चाबियां हैं, कुछ घड़ियां चाबियां तो नहीं दिख रही भाई, ये वाला सेक्शन तो चाबी में आ ही नहीं रहा है, कट। सभी चाबियां दरवाजे हैं, सभी चाबियां दरवाजे नहीं है, लेकिन सभी दरवाजे चाबियां जरूर हैं, मतलब ये हो गया कट। तो केवल एक अनुसरण करेगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर जो है स्क्वायर प्रशिक्षित प्राध्यापक को दर्शा रहा है वर्ग, वृत्त जो है विवाहित जनसंख्या को दर्शा रहा है, और जो ट्रायंगल है, जो त्रिभुज है, वो कॉलेज के प्रधानपक जो है, प्राध्यापक जो है उसको दर्शा रहा है, प्राध्यापक को। तो बोल रहा है क्या, यदि ये लाइन तो फालतू लिखी गई है ना, यदि रेवेंशो कॉलेज प्रबंधक को पढ़ाने के लिए केवल विवाहित प्रशिक्षक प्राध्यापकों की जरूरत है, तो संख्या 7 क्या दर्शा रही है? इतना लाइन बकवास लिखी गई है, क्वेश्चन यहाँ है। 7 क्या दर्शा रहा है? 7 मैंने आपको क्या दिखाया, ट्राइंगल किसको दर्शा रहा है? देखो साथ में ये स्क्वायर नहीं आएगा, ये वर्ग नहीं आएगा, मतलब प्रशिक्षित प्राध्यापक नहीं आएंगे, प्रशिक्षित प्राध्यापक नहीं आएंगे, इसका मतलब ये नहीं आएंगे तो कौन होगा? कॉलेज के विवाहित प्राध्यापक आएंगे। तो कॉलेज में विवाहित प्राध्यापक, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो गया। ठीक है, चलो नेक्स्ट बोल रहा है किस संख्या द्वारा कॉलेज में प्रशिक्षित विवाहित प्राध्यापक दर्शाए गए हैं? कॉलेज में प्रशिक्षित विवाहित मतलब तीनों को जोड़ दिया गया है, कॉलेज भी होगा, कॉलेज भी होगा, प्रशिक्षित प्राध्यापक भी होंगे और विवाहित भी होंगे। तीनों वाले कौन है भैया? 5 है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किस संख्या द्वारा कॉलेज के, कॉलेज मतलब ट्रायंगल में आएगा, प्रशिक्षित अविवाहित, अविवाहित मतलब सर्कल के बाहर ट्रायंगल के अंदर, तो 4 और 1 है, लेकिन प्राध्यापक, प्रशिक्षित अध्यापक कौन है? स्क्वायर के अंदर है, तो कितने हो जाएंगे, कौन हो जाएगा? 4 नंबर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आज का अंतिम प्रश्न क्या क्वेश्चन बोल रहा है, कथन कह रहा है इस नौकरी के लिए न्यूनतम योग्यता एमटेक है, हालांकि जो उम्मीदवार एमटेक की अंतिम वर्ष की परीक्षा में बैठे हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं। निष्कर्ष पढ़िए जल्दी से। पहला निष्कर्ष क्या बोल रहा है, तो पहला निष्कर्ष क्या बोल रहा है, सभी उम्मीदवार जो पोस्ट ग्रेजुएट होने वाले हैं, वो वे चुने एक उम्मीदवार की सूची में होंगे। चुने गए, है ना, चुने गए एक उम्मीदवार की सूची में। देखो पोस्ट ग्रेजुएट डिफरेंट टाइप का एमए भी तो होता है, यहां सिर्फ एमटेक की बात करी गई है, इसका मतलब ये गलत। दूसरा बोल रहे हैं न्यूनतम एमटेक योग्यता वाले सभी उम्मीदवार चुने गए उम्मीदवारों की सूची में होंगे। देखो सभी उम्मीदवार चुने गए, यहां एमटेक के अंतिम वर्ष की परीक्षा पर भी जो बैठे वो भी आवेदन कर सकते हैं, मतलब फाइनल ईयर भी सिलेक्ट हो सकता है। इसका मतलब सिर्फ जो है एमटेक पास किए वाले ही नहीं सिलेक्ट होंगे, फाइनल ईयर वाले भी हो सकते हैं। इसका मतलब क्या, इसका मतलब जो है ये भी हो गया कट। इसका मतलब ना तो निष्कर्ष एक ना ही निष्कर्ष दो अनुसरण करता। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो गया। तो दोस्तों ये थे आज के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। कोई भी इशू हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा, जरूर उस कमेंट को रखिएगा, ठीक है। और वीडियो में, और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए bye bye and have a nice day.